सबी बाईयों को सुरेंदर संसनिवाल के तरफ से नमस्कार सबी बाईयों का स्वागत करते हैं आपके अपने चैनल पे आज की वीडियो हम लेक्यार है अपने फारम से ही तीन बैसे आज मैं बाखडी आपको दिखाऊंगा जो की अपने फारम पे हैं और ये तीनों बैसे अभी फिलाल जिसमें से दो प्रेगनेंट हैं और एक प्रेगनेंट ओने वाली है ये जोटी बहुत सारे भाईयों ने देखी भी होगी इसकी वीडियो और इसके बारे में भी मैं बात करूँगा आपसे सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा अपना एड्रस गाओं का नाम पुर तैसील बवानी खेडा जिला बिवानी अरियाना में है हमारा फारम और आज मैं आपको जो पसू दिखा रहा हूँ ये जो ड्राइव ऐसे हैं वो दिखा रहा हूँ तो इसमें सबसे पहले ये जो इदर जोटी बंदी हुई है ये दूसरे ब्यात की है और अभी छे दात में है आठवे दात सायद इसने अभी तोड़े नहीं है दूसरे ब्यात की है जब ये पीक पे थी तो इसमें आठारा लिटर दूत था साथ में इसके कटड़ा है जो को ये जो जोटी है लोक डाउन भी बीच में लग गया इस कारण से अपने पास ही रही और ये 1,36,000 रुपे की हमने खरीदी थी फिलाल ये प्रेगनेंट होने वाली है बच्चे दानी में किसी तरह की कोई समस्या नहीं डोक्टर से चेक करवा रखा है हमने और बड़े अडर की है लगबग अभी दोपेर के जो है मैं टाइम आपको बताना चाहूंगा दोपेर के अभी लगबग साटे बारा बजे हैं तो पांथ से छे के बीच में सुबह मिलकिंग होती है पांथ से छे के बीच में स्याम को मिलकिंग होती है आदा टाइम अभी लगबग हुआ है और ये जो टी अभी फिलाल 14 लिटर दूद दे रही है ये हमारे पास बेकरी के लिए उपलब्ध है एक लाख 35,000 रुपे की ताजी हमने ताजी ब्याई हुई ली थी प्रेगनेंट होने वाली है चार-पांस दिन में हो भी जाएगी वो फिलाल रखी है 85,000 रुपे तीसरे ब्यात में जब ब्याईगी तो 20 लिटर दूद देने वाली जोटी रहेगी इसके साथ ही एक और जोटी ये जो साइड में खड़ी है ये लगबग अभी 4-4 मिने की ब्याई हुई है और 20 एक दिन पहले इसको जो है हमने सीडर रखवाया था और सीडर रखवाने के बाद इसको प्रेगनेंट करवा दिया सीडर रखवाने से पहले इसमें 12 लीटर दूद था लेकिन सीडर रखने के बाद जो दूद है वो थोड़ा कम हो जाता है और अभी ये दूद दे रही है लगबग 10 किलो दोनों टाइम पे हाथ से मिलती है और इसका ये जो कटड़ा है ये पिछे खड़ा है ये बच्चे पे नहीं मिलती है हाथ से मिलती है ताजी भी आई हुई ये भी 18 किलो दूद पे चली गई थी और ये हमने 1,44,000 रुपे की खरीदी थी ये भी हमारे पास लिए फिलाल जो है उपलब्द है तो इसका जो रेट हमने रखा है वो रखा है इसका भी रेट 85,000 रुपे रखा है दोनों के जो कीमत है 85-85,000 रुपे ये भी अगली बार तीसरी बार जब ब्याएगी तो ये भी दूद जो है 20 लेटर दूद देने वाड़ी जोटी है तो बैठे हैं और जो वो बैंस मैं अभी आपको दिखाऊंगा वो जो है बाखडी है और अभी दो दिन चार दिन पहले ही ये जो बैंस है वो प्रेगनेंट होई है ये वाड़ी बहुत सारे भाईयों ने इसकी 7 मिने पहले 7-8 महीने पहले वीडियो भी देखी होगी ये बैंस अपने फारं पे थी और अभी देखे दो दिन पहले हीट में आई थी आज भी थोड़ी थोड़ी तार डाल रही है तो इसको हमने बुल से अपने बुल से प्रेगनेंट करवाया है इसको जो है अपने पास जो कटड़ा है ये अधर बैठा हुआ इससे 13-19 मिने का ये कटड जी थी अपने मित्तर के पास और वहां से जब ये वापिस आई तो इसने जो दूद है वो उन्होंने बोला था चार महिने की प्रेगनेंट है और दो डाई लिटर दूद एक टाइम का ये जो बैंसा वो दे रही थी अभी फिलाल अपने पास आने के बाद ये चली चेक करवा है मैंने सबसे पहले तो दूसरे तीसरे दिन आते ही डोक्टर से के ये प्रेगनेंट है के नहीं है तो ये आते ही चेक उन्होंने खाली बता दी और खाली बताने के बाद लगबग उन्होंने कहा कि ये जो बैंसा चार पांच दिन में हफते के अंदर हीट में आ जाएगी तो हीट में ये लगातर दो दिन से साध कल भी छोड़ा होगा इसके उपर जो बुल है तो परसों भी छोड़ा था और साध ये अभी बुल से बिलकुल आराम से खुली हुई है नैचुरल हीट बहुत अच्छी हीट पे आई थी बैंस और बोल के प्रेगनेंट हुई है तो अपने हाने के बाद अभी लगबग दोनो टाइम दूद पे आगी वहाँ एक टाइम दूद दे रही थी दोनो टाइम ये अभी साथ साधे साथ और आठ लिटर के बीच में दूद दे रही है बारा लिटर दूद पे ये बैंस अभी भी जाएगी और ताजी बैयुई लगबग दस दिन के बाद गई थी तो वहां यहां भी पैसे जो है इसके लग रहे थे और इसके पिछे थी यह वाड़ी कटड़ी M29 की कटड़ी बिल्कुल हमने कन्फर्म करके जो किसान भाईयां उनसे खरीदी थी और यह कटड़ी हम अब फिलाल घर रखेंगे और यह बैस इस बच्चे पे अभी फिलाल नहीं लग रही है हाथ से आराम से लगती है और इसकी जो कीमत हमने रखी है वो रखी है 65,000 और बुल से अभी प्रेगनेंट हो चुकी है बहुत बड़ी अत्यारी में थी बैस और वहां पे सेवा कम थी इस कारण से बैस जो है थोड़ी कमजो रोगी थी तो ये तिनो बैस हमारे पास बिकरी के लिए उपलब्ध है जो कॉंटेक्ट नंबर है वो टाइटल में दिये गए है आप पूछ सकते हैं दो नंबर मैं दे रहा हूँ दो कर बैसों का रेट 85,000 रुपे और इसका जो है वो रेट मैंने आपको बताया तो आप सं प्रक कर सकते हैं ठीक है भाईयों सभी भाईयों का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद सभी को मेरी तरफ से नमस कर दो